आज आपका M1R5 का एग्ज़ाम हुआ है, तो कुछ क्वेश्चन भेजे हैं मेरे पास Ranjeet Meena M1R5। Full form of URL, uniform resource locator इसकी फुल फॉर्म होती है, आप सभी जानते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज पूछा गया। वो following are not input device, कह रहा है कि इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। कीबोर्ड आपका इनपुट डिवाइस है, माउस भी इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी इनपुट डिवाइस है, लेकिन क्या मॉनिटर आपका इनपुट डिवाइस है? नहीं। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा मॉनिटर। कह रहा है कि फाइल एक्सटेंशन जो है आपका of LibreOffice Calc, LibreOffice Calc का आपको क्या बताना है, फाइल एक्सटेंशन। तो कैल्क का होता है .ods, क्या होता है .ods होता है कैल्क का। राइटर का .odt और इम्प्रेस का होता है आपका .odp। LibreOffice में डबल अंडरलाइन के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? तो डबल अंडरलाइन के लिए हम यूज़ करते हैं Ctrl D का। लिब्रेऑफिस इम्प्रेस में स्लाइड शो शुरू करने के लिए हम करते हैं F5 का यूज़, ठीक है। क्वेश्चन शायद आपको दिख ना रहे हो, नीचे तक हैं। और है प्रिंट प्रीव्यू के लिए Ctrl Shift O का यूज़ करते हैं, Ctrl Shift O का यूज़ करते हैं किसके लिए? प्रिंट प्रीव्यू के लिए। और ये ऑप्शन आपको फाइल मेनू में मिलता है, राइटर हो, कैल्क हो, इम्प्रेस हो। Full form of BIOS, basic input output system BIOS की फुल फॉर्म होती है। How many row and column are in LibreOffice Calc? LibreOffice Calc में रो और कॉलम 10,48,576 रो होती हैं और कॉलम 1024। डिलीट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो कंट्रोल के साथ में D का यूज़ करते हैं डिलीट करने के लिए। स्प्रेडशीट का टाइप लिब्रेऑफिस में, स्प्रेडशीट को लिब्रेऑफिस में बोलते हैं कैल्क। तो ये कुछ क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन भेजे हैं रंजीत मीना ने, टेलीग्राम में ये क्वेश्चन पढ़े हैं, यहाँ से आप इनको पढ़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से आप इनको पढ़ सकते हैं। आप क्लास अपनी शुरू करें।
जी welcome है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज आपका O level का पहली बार ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ है। आज बच्चों का M1 का भी एग्ज़ाम था, M2 का भी और किसी किसी का M3 का भी आज एग्ज़ाम था। तो आज का एग्ज़ाम एनालिसिस करने के बाद जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के लिए लगे M1R5 के लिए, M1R5 के लिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन तो देखिए लिब्रेऑफिस से पूछे जा रहे हैं, जैसा कि बच्चे बता रहे हैं। तो लिब्रेऑफिस तो मैंने आपको पूरा कंप्लीट करा दिया है, बार बार लिब्रेऑफिस ही नहीं कराऊंगा मैं, ठीक है। लास्ट के चैप्टर जो है, चैप्टर 7, चैप्टर 8 और चैप्टर 9, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्ज़ाम के लिए है। यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। प्रोटोकॉल से क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ रहे हैं, इनकी फुल फॉर्म आपके एग्ज़ाम में आ रही है। तो हम जो लास्ट के 3 चैप्टर हैं, चैप्टर 7, चैप्टर 8 और चैप्टर 9, इनका थोड़ा फास्ट रिवीजन करेंगे ताकि कोई भी क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में इन चैप्टर से आता है तो आप उसको छोड़ के ना आए, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट मेल द्वारा यूज़ किया जाता है, बताइए। SMTP है, POP3, IMAP या ऑल ऑफ the above. चार ऑप्शन है आपके सामने। क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको चार ऑप्शन में से आंसर बताना है कि कौन सा ठीक है। मेरे आंसर बताने से पहले आपको आंसर सोच लेना है कि आंसर क्या होगा आपके हिसाब से, ताकि आपको पता चल सके कि आपकी तैयारी कितनी है, आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। 200 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और एक घंटे में, कम से कम एक घंटा तो लगेगा ही इनको करने में, एक घंटे में ये कंप्लीट हो जाएंगे।
क्वेश्चन देखिए, अगर जैसे क्वेश्चन आपके सामने लिखा है, ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन आपके सामने ऐसा ही आ जाए। क्वेश्चन घुमा फिरा के दे सकते हैं एग्जाम में, और चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल होंगे और चार में से एक आपके सामने आंसर भी होगा उसमें से। बस आपको देखना है, पहचानना है कि आपका आंसर क्या है। आंसर आपके सामने होगा स्क्रीन पे, ठीक है। तो ऐसा कौन सा प्रोटोकॉल है जिसको मेल के द्वारा यूज़ किया जाता है? अगर मान लीजिए, देखिए आप इस क्वेश्चन का आंसर कैसे करेंगे। SMTP का आप जानते हैं यूज़ क्या है और POP3 का भी आप जानते हैं कि यूज़ क्या है। भले ही आप देखिए IMAP का मान लीजिए आपको नहीं पता, तो जब आपको पता है कि मेल के लिए SMTP का भी यूज़ करते हैं और POP का भी यूज़ करते हैं, इसका आपको पता नहीं, तो आप ऑल ऑफ the above भी लगाएंगे ना, क्योंकि जब दो ऑप्शन ठीक हो जाते हैं और तीसरे का आपको कुछ पता नहीं, तीसरे के बारे में आप नहीं जानते, लेकिन डी वाले में ऑल ऑफ the above है, तो आपको बिना सोचे ऑप्शन नंबर डी ही लगाना है, all of the above. SMTP की फुल फॉर्म क्या होती है? अब अगर क्वेश्चन आपके सामने ऐसे ना आए कि बताइए कौन सा प्रोटोकॉल मेल के लिए यूज़ किया जाता है, तो SMTP की फुल फॉर्म पूछ सकता है, POP की फुल फॉर्म पूछ सकता है, IMAP की फुल फॉर्म पूछ सकता है। तो कुछ भी आपके सामने एग्जाम में आ जाए तो आप उस क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आएंगे, इसलिए क्वेश्चन का पूरे का पोस्टमास्टम करते चलेंगे। जो चार ऑप्शन है उनको भी मैं एक्सप्लेन करूँगा अगर उनकी ज़रूरत हुई तो। तो चार ऑप्शन है और कह रहा है कि मेल के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है, तो SMTP के लिए भी SMTP का भी करते हैं, simple mail transfer protocol mail को भेजने के लिए, POP का भी यूज़ करते हैं मेल को प्राप्त करने के लिए, और IMAP internet message access protocol इसकी फुल फॉर्म होती है, इसका भी यूज़ करते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फास्ट करेंगे अब, क्योंकि आपका रिवीजन कराना है मुझे, आपको यहाँ पर ज़्यादा समझाना नहीं है, सिलेबस आपको पूरा करवा दिया है। जब आप वेब ब्राउज़र स्टार्ट करते हैं तो पहला जो पेज आता है लोड होने के बाद उसको क्या कहते हैं, उसको क्या कहोगे? ब्राउज़र में लोड होने वाला फर्स्ट वेब पेज को क्या कहते हैं, उसको क्या कहेंगे बताइए। चार ऑप्शन है, क्वेश्चन आपने देख लिया, उसके बाद चार ऑप्शन देखिए, तो उसको क्या कहते हैं? होम पेज कहते हैं या कुछ और कहते हैं बताइए। तो उसको होम पेज ही तो कहेंगे, option number D right answer हो जाएगा। वेबसाइट के पहले पेज को होम पेज कहते हैं, सिंपल भाषा में ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्रेस बार से फोरे ग्राउंड में एक नया टैब ओपन करें। जो क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं वही मैं आपको कराऊंगा, फालतू का एक भी क्वेश्चन नहीं। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑल्ट प्लस एंटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बच्चों को काफ़ी हेल्प हुई जो वीडियो बनाई उससे, तो खुशी भी मिलती है जब आपका एग्जाम अच्छा जाता है। इंटरनेट का एक नेटवर्क है, उसको क्या कहते हैं? इंटरनेट का नेटवर्क या नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी पूछ सकता है। तो इसका सही आंसर आपको क्या लगता है और मुझे क्या लगता है, तो वो बात एक है, option number C network. Web पेजों का यूज़ विशिष्ट रूप से किया जाता है। जो वेब पेज होते हैं उनका यूज़ किस लिए किया जाता है? विशिष्ट रूप से किया जाता है URL, uniform resource locator, domain name होगा नहीं इसका आंसर, ना file name, option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Netscape Navigator किसके एग्जाम्पल है बताइए, ये किसके उदाहरण है? मोजिला फायरफॉक्स और आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर किसके एग्जाम्पल होते हैं? वेब ब्राउज़र के एग्जाम्पल होते हैं। किसके? वेब ब्राउज़र के, इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा।
एक घंटे में 200 क्वेश्चन करने की पूरी कोशिश करेंगे। इंटरनेट पर कंप्यूटर का कंप्यूटर या सर्वर के रूप में भी जाना जाता है, क्या जानता है बताइए? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंटरनेट पर कंप्यूटर सर्वर के रूप में भी जाना जाता है होस्ट। क्या हो जाएगा इसका? होस्ट। इंटरनेट पर कंप्यूटर या सर्वर के रूप में, तो होस्ट ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, URL की फुल फॉर्म आई थी आपके एग्जाम में आज। SMTP का फुल फॉर्म क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, और इसकी फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आज पूछी गई, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B, simple mail transfer protocol. Next question था, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट डिजिटल सिग्नेचर के लिए करेक्ट नहीं है? बताइए कौन सा स्टेटमेंट है ऐसा जो डिजिटल सिग्नेचर के लिए आपका करेक्ट नहीं लिखा हुआ है? तो इसका हो जाएगा it is the scanned image of one signature. इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, it is the scanned image of the signature, option number B वाला क्या हो जाएगा आपका करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें से किसको इंटरनेट के रूप में डिफाइन किया जा सकता है? इंटरनेट के रूप में किसको डिफाइन किया जा सकता है? चार ऑप्शन में से आंसर बताना है। तो इसका क्या हो जाएगा? Interconnection of network, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। वेब ब्राउज़र क्या है? जहाँ पर आप कुछ भी इंफॉर्मेशन वगैरह सर्च कर सकते हैं उसको वेब ब्राउज़र कहते हैं। चलिए, कौन सा आमतौर पर यूज़ किया जाने वाला ब्राउज़र है बताइए, कौन सा है जो आमतौर पर यूज़ करते हैं? इंटरनेट एक्सप्लोरर है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, क्या एक्सेल आपका वेब ब्राउज़र है? क्या गूगल तो सर्च इंजन होता है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। और माइक्रोसॉफ्ट विंडो, तो सारे ऑप्शन गलत है। Right answer option number A है हमारे सामने, माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर, जो कि फेमस है चार ऑप्शन के हिसाब से। वेब एड्रेस, एक वेब एड्रेस को एक डैश भी कहा जाता है, तो उसको क्या कहते हैं बताइए? एक वेब एड्रेस को क्या कहते हैं? तो इसका हो जाएगा option number C, URL, uniform resource locator इसकी फुल फॉर्म होती है। वेबसाइट के पहले पेज को होम पेज कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। IP का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इंटरनल नहीं, इंटरनेट प्रोटोकॉल, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। TCP का full form transmission control protocol होता है, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। WWW world wide web किसने बनाया? वर्ल्ड वाइड वेब किससे बना है? तो इसमें कितने पेज होते हैं ये कह रहा है। क्या इसमें एक पेज होता है? नहीं। क्या 10 इसमें 100 ही पेज होंगे? नहीं। क्या इसमें 500? इसमें मिलियन ऑफ पेज होते हैं। कितने होते हैं इसमें? मिलियन ऑफ पेज होते हैं, इसलिए right answer option number D हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, इसमें बहुत से लाखों पेज, मिलियन ऑफ पेज होते हैं। HTML का फुल फॉर्म क्या है? ये भी एग्जाम में आज पूछा गया। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसकी फुल फॉर्म होती है, जो कि ऑप्शन नंबर डी पे लिखी हुई है, ऑप्शन नंबर डी। आप ध्यान दीजिए ऑप्शन पे, मैं केवल बोलूँगा, ये पेन से जो मैं चला रहा हूँ ये, इसको मैं नहीं भी चलाऊँगा तो काम चल जाएगा क्योंकि मैं बोल रहा हूँ। हर वेब डॉक्यूमेंट का एक यूनिक एड्रेस होता है, इसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है IP address, B है डोमेन नेम, सी है आपका यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर, या डी है आपका हाइपरलिंक। यानी हर वेब डॉक्यूमेंट का एक यूनिक एड्रेस होता है, इसे कहते हैं URL, uniform resource locator. ठीक है, और एक हर कंप्यूटर का भी एड्रेस होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे IP address कहते हैं। क्या कहेंगे उसे? IP address. निम्नलिखित में से किसे पहला वेब ब्राउज़र माना जाता है? बताइए, पहला वेब ब्राउज़र किसे माना जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे।
इंटरनेट एक्सप्लोरर होगा, नेटस्केप नेविगेटर, मोज़ेक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मोज़ेक हो जाएगा। पहला वेब ब्राउज़र या पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मोज़ेक। और पहला search engine Archie. Client server architecture का यूज़ किया जा सकता है, बताइए। लैन, मैन और वैन, इनकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, शायद एक की फुल फॉर्म आज पूछी भी गई हो आपके एग्जाम में, तो तीनों ही हैं, आप सभी जानते हैं। Right answer option number D हो जाएगा। लैन की full form local area network होती है, मैन की वाइड एरिया नेटवर्क और लैन की local area network, wide area network और मैन की मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। वैन का मतलब मैंने आपको बता दिया, wide area network, option number B. HTML create करने के लिए यूज़ किया जाता है, HTML create करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है, ये यहाँ पर आपसे पूछा गया है, तो किसका आप यूज़ करते हैं बताइए, किसका आप यूज़ करते हैं? मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम का यूज़ करते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज का, या वेब पेज का आप यूज़ करते हैं? तो हम किसका यूज़ करते हैं? वेब पेज का। HTML create करने के लिए वेब पेज का option number C right answer इसका हो जाएगा। कौन ईमेल एड्रेस का करेक्ट फॉर्मेट है, बताइए कौन सी है इसमें से जो करेक्ट ईमेल आईडी लिखी हुई है? तो इसमें आपको देख लेना है, @ का यूज़ नहीं हुआ ऑप्शन नंबर सी पे, इसलिए ये गलत हो जाएगा आपका। ऑप्शन नंबर डी पे है, उसमें डबल डॉट का यूज़ कर लिया है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हैं, एक ये एक ये, option number C right answer होगा नहीं, और ए वाले में डबल @ का यूज़ कर लिया, इसीलिए राइट आंसर क्या बचता है आपके सामने? ऑप्शन नंबर बी है, जो आपके सामने बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर कंप्यूटर से फाइलों को आपके कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? आपने इंटरनेट से कोई फाइल ट्रांसफ़र करी अपने कंप्यूटर में तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे डाउनलोडिंग कहेंगे। आपने नेट से डाउनलोड किया अपने कंप्यूटर में तो उसे डाउनलोडिंग, और अपने कंप्यूटर से नेट पे आप अपलोड कर रहे हो तो उसे अपलोडिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट टर्मिनोलॉजी में IP का मतलब क्या है? तो इसका मतलब क्या होता है आप सभी जानते होंगे, इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। ऑप्शन नंबर बी पे लिखा हुआ है right answer, option number B, internet protocol. एक वेबसाइट का फ्रंट पेज यानी मेन पेज को क्या कहते हैं? तो वेबसाइट के पहले पेज को या मेन पेज को या होम पेज कहते हैं। क्या कहते हैं? होम पेज कहेंगे, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? एक घंटे में 200 MCQ का मतलब आप समझ रहे हैं कि फास्ट रिवीजन। कौन सा है इसमें से जो सर्च इंजन नहीं है? आपने क्वेश्चन पढ़ लिया, which of the following is not a search engine, तो इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? माइक्रोसॉफ्ट बिंग, याहू, विकीपीडिया इसमें से सर्च इंजन नहीं है। कल ये क्वेश्चन आपको बताया था, option number D. Login name और पासवर्ड के वेरिफिकेशन को निम्नलिखित में किस नाम से जाना जाता है? जब आप अपनी आईडी पासवर्ड में कहीं लॉगिन करते हैं तो आप उसको क्या कहेंगे? ऑथेंटिकेशन कहते हैं। क्या कहेंगे? ऑथेंटिकेशन। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑथेंटिकेशन। क्वेश्चन नंबर 30 है, इंटरनेट एक्सप्लोरर किसके अंतर्गत आता है? जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है क्या ये ऑपरेटिंग सिस्टम है? नहीं। कंपाइलर, ब्राउजर या आईपी एड्रेस, तो ये क्या है बताइए, ये क्या है? आप में से कोई ऐसा बच्चा होगा जो इसका आंसर ना जानता हो। तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा, कंपाइलर नहीं होगा, आईपी एड्रेस नहीं होगा, तो क्या बचता है? ब्राउज़र। क्या बचेगा? ब्राउज़र। वेब में WWW का मतलब वर्ल्ड वाइड वेब होता है। ऑप्शन नंबर ए पढ़ेंगे ध्यान से तो आंसर मिल जाएगा, वर्ल्ड वाइड वेब।
HTML hyper text markup language. एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाना क्या कहलाता है? आप एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर गए तो उसे क्या कहेंगे, ये यहाँ पर पूछा गया है, तो उसे कहते हैं ब्राउजिंग। क्या कहेंगे उसे? ब्राउजिंग कहेंगे। Option number B right answer हो जाएगा। इंटरनेट पर एक कंप्यूटर आइडेंटिटी किया जाता है, इंटरनेट पर एक कंप्यूटर आइडेंटिफाइड किया जाता है किसके द्वारा? IP address के द्वारा करते हैं। बताइए क्या इसका right answer option number C हो जाएगा? जी बिल्कुल, आई इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस इसकी फुल फॉर्म होती है। TCP/IP क्या है? TCP/IP क्या है? Transmission control protocol, internet protocol. तो फुल फॉर्म से ही आप इसका आंसर पता लगा सकते हैं, प्रोटोकॉल है एक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। OSI का फुल फॉर्म क्या है? ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन होता है क्या इसका फुल फॉर्म? जी बिल्कुल, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन OSI की फुल फॉर्म होती है और इसमें 7 लेयर होती हैं, TCP/IP में 4 लेयर होती हैं। डैश सूचनाओं के एक्सचेंज के लिए कंप्यूटर के लिए एक एक्सेस चैनल है, सॉकेट, पोर्ट, गेटवे या प्रोटोकॉल। 4 में से एक ऑप्शन सही है, आपको बताना है। देखिए कंप्यूटर पे जब आप बैठोगे एग्जाम देने तो आपके सामने आंसर भी होगा, 4 ऑप्शन में से आपके सामने एक में एक आंसर भी है, तो उस आंसर को आपको पहचानना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को आपको समझना है, एग्जामिनर पूछना क्या चाहता है आपसे उसको आपको समझना है। आप क्वेश्चन फिर गलत नहीं करोगे। आप जल्दबाजी में क्वेश्चन पढ़ोगे और आप सोचोगे कि टाइम कम है, टाइम बहुत है, 90 मिनट में 100 क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे अगर आप ध्यान से पढ़ के करोगे तब भी, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, उसके बाद ही आप आंसर देना। इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है बताइए। देखिए libreoffice का एक भी क्वेश्चन डिस्कस नहीं होगा क्योंकि libreoffice मैं आपको करा चुका हूँ सारा। अब बार बार वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तो आप भी बोर हो जाओगे और आपको फ़ायदा उससे क्या होगा, क्योंकि मैं वो क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ, इसलिए इस वीडियो में फालतू के क्वेश्चन नहीं है। इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है? तो TCP/IP होता है। कौन सा होता है? TCP/IP होता है, ऑप्शन नंबर D है। और अगर आप देखते हैं तो इसमें केवल एक ही प्रोटोकॉल का एग्जाम्पल है, transmission control protocol, internet protocol. Next question है, डैश अधिकृत उपयोगकर्ता के बीच हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और डेटा साझा करता है, कौन सा है इसमें से बताइए फटाफट। राइट आंसर आपके हिसाब से क्या होगा? तो हो जाएगा इसका option number C, network. Dash telecommunication द्वारा कंप्यूटर स्टोर्ड मैसेज का आदान प्रदान है, बताइए। डाउनलोड, ईमेल, अपलोड या ऑल ऑफ the above. जिनका कल एग्जाम है, जिनका परसों एग्जाम है, वो ज़रूर देख लें इसको। तो कम्युनिकेशन का कौन सा है? ईमेल, यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल और संचार का साधन कहते हैं इसे, सबसे फेमस है। सबसे स्लो इंटरनेट कनेक्शन सेवा कौन सी है बताइए। इंटरनेट कनेक्शन सेवा सबसे स्लो किसकी है, ये यहाँ पर पूछा गया है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसका हो जाएगा cable modem, option number D. Internet क्या है? आप तो सभी जानते होंगे इंटरनेट क्या है। वेब पेज लिखने के लिए निम्नलिखित में से किसका यूज़ किया जाता है? वेब पेज को लिखने के लिए हम HTML का यूज़ करते हैं। क्या पेंट का यूज़ करोगे? नहीं करेंगे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा hyper text markup language. XML की एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज होती है फुल फॉर्म। और जंक ईमेल को हम क्या कहते हैं? जंक ईमेल को हम स्पैम ईमेल भी कहते हैं। क्या ये क्वेश्चन आप नहीं जानते थे? हम जानते हैं, अगर आप जानते हो तो ठीक है। जो जंक मेल होती है उनको फ्रॉड या स्पैम मेल भी कह सकते हो आप। कौन सा टर्म इंटरनेट ईमेल से जुड़ा है? बताइए। देखिए क्वेश्चन पढ़िए पहले, उसके बाद ऑप्शन है आपके सामने। कौन सा टर्म है जो इंटरनेट ईमेल से जुड़ा हुआ है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपके हिसाब से? तो इसका हो जाएगा क्या, क्लोटर नहीं, ये तो आउट वो होता है आपका। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक कैश के कॉन्सेप्ट द्वारा पेमेंट को अंजाम देना है, बताइए। इलेक्ट्रॉनिक कैश के कॉन्सेप्ट द्वारा पेमेंट को अंजाम देना है, किसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, ATM, automated teller machine इसकी फुल फॉर्म होती है। पहला नेटवर्क क्या था? पहला नेटवर्क का नाम था ARPA, advance research project agency, जिसकी स्थापना 1969 में हुई अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वेब पेज के लिए कोड का यूज़ करके डैश लिखा गया है। क्या लिखा गया है एक वेब पेज, बताइए, एक वेब पेज के लिए? तो इसका हो जाएगा hyper text markup language, option number D, HTML short में कह सकते हो। प्रत्येक कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए, बताइए। जो हर कंप्यूटर है वो इंटरनेट से कैसे कनेक्ट होगा? उसका अपना एक अलग आईपी एड्रेस होता है। क्या होता है? हर कंप्यूटर का अपना एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है, इसीलिए right answer option number C हो जाएगा। क्लास को लाइक कर दें अगर आपको अच्छी लगी है, नहीं लगी है तो ना लाइक करें, कोई दिक्कत नहीं है। TCP का मतलब transmission control protocol, internet protocol होता है। कौन वेब ब्राउज़र का एग्जाम्पल नहीं है? मैंने आपको बता दिया इसमें से कौन सा है जो किसका वेब ब्राउज़र का एग्जाम्पल नहीं है, बताइए। सफारी है, गूगल क्रोम है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है या आपका अवस्त। ये ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका गलत हो जाएगा, बाकी के तीनों आपके वेब ब्राउज़र हैं। कौन सा प्रोटोकॉल कंप्यूटर के बीच फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ किया जाता है? Which protocol have to transfer file between computer? तो हम यूज़ करते हैं SMTP का। किसका यूज़ करेंगे? SMTP का यूज़ करते हैं फाइल को ट्रांसफ़र करने के लिए, मेल को ट्रांसफ़र करने के लिए SMTP का यूज़ किया जाता है। और HTTP की full form hyper text transfer protocol होती है, इसका यूज़ इंटरनेट पर डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। और HTTPS इसकी फुल फॉर्म होती है hyper text transfer protocol secure, और ये पोर्ट नंबर 443 पे काम करता है और ये पोर्ट नंबर 80 पे काम करता है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था आज के पोर्ट नंबर 80 पर कौन सा प्रोटोकॉल काम करता है, तो HTTP करता है। कौन इंटरनेट से संबंधित शब्द नहीं है? बताइए कौन सा है जो इंटरनेट से संबंधित शब्द नहीं है। लिंक भी होते हैं इंटरनेट से संबंधित, सर्च इंजन भी होते हैं, ब्राउज़र भी होते हैं, लेकिन क्या कीबोर्ड जो है आपका, क्या ये इंटरनेट से संबंधित है? आप बताओ, क्या ये इंटरनेट से संबंधित है? नहीं, ये गलत आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। HTML है क्या? बताओ HTML क्या है? वेब ब्राउज़र है, नेटवर्क प्रोटोकॉल है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है? क्या आप जानते हैं HTML क्या है? HTML के बारे में अगर आप नहीं जानते तो बहुत गलत है। तो ये क्या हो जाएगा? क्या ये वेब ब्राउज़र है? नहीं। नेटवर्क का प्रोटोकॉल नहीं, ये एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है ना कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा। DNS का full form domain name system होता है। ऑप्शन नंबर ए पे अगर ध्यान से पढ़ोगे डोमेन नेम सिस्टम। XML का एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज होगी, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? एक्सटेंसिबल। लेकिन इसमें एक्सटेंसिबल तो लिखा ही नहीं है कहीं सर, तो इसमें एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज नहीं लिखा, तो एक्सटेंडेड कर सकते हो आप, एक्सटेंडेड भी कह सकते हो।
ISDN, इसकी फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए। ISDN का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है integrated service digital network, option number A. Option number A हो जाएगा राइट आंसर। इंटरनेट का यूज़ क्या है? इंटरनेट का यूज़ किस लिए किया जाता है? तो इंटरनेट का हम यूज़ किस लिए करते हैं? पैकेट स्विचिंग के लिए करते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीक्रेट ई इनक्रिप्शन के रूप में भी जाना जाता है किसको? प्राइवेट इनक्रिप्शन को जानते हैं क्या? तो बी हो जाएगा इसका, तो ऑप्शन नंबर बी। कौन सा एक वेबसाइट के, ये तो कौन सा एक वेबसाइट के मेन पेज को रेफर्स करता है? तो इसमें क्या हो जाएगा आपका home page, option number C है। एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में जनरली इसके डोमेन नाम से निम्नलिखित होते हैं। तो डोमेन नेम अगर एजुकेशनल वेबसाइट का पूछे तो क्या हो जाएगा? .edu education. Commercial के लिए हम COM का यूज़ करते हैं और गवर्नमेंट के लिए GOV का। IPv6 128 bit का होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। IPv4 32 bit का होता है। इंटरनेट क्या है आप सभी जानते हैं। इंटरनेट से ज्वाइन होने के लिए कंप्यूटर को किससे कनेक्ट होना, किससे कनेक्ट करना पड़ेगा इंटरनेट को, ये पूछा गया है। तो बताइए किससे कनेक्ट करना पड़ेगा कंप्यूटर को? तो इसमें हो जाएगा क्या? Internet service provider ISP, option number C. ISP अपने नेटवर्क के बीच इंटरनेट ट्रैफिक का एक्सचेंज करता है, कैसे बताइए कैसे? तो इसका हो जाएगा internet exchange point, option number A. कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट में यूज़ नहीं किया जाता? कौन सा प्रोटोकॉल है बताइए जो इंटरनेट में यूज़ नहीं किया जाता है? तो सारे किए जाते हैं, right answer option number D हो जाएगा। अगर देखिए मैं ये नहीं कहता कि क्वेश्चन आपके सामने कंप्यूटर पे कल ऐसा कैसे ही आ जाएगा जैसा सामने लिखा हुआ है। क्वेश्चन अगर ऐसा नहीं आएगा तो क्वेश्चन इसमें से तो बन सकता है ना। HTTP की फुल फॉर्म बन सकती है, डोमेन नेम की सिस्टम, डोमेन नेम सिस्टम, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। तो क्वेश्चन कैसे भी आ जाए आपके एग्जाम में, छोड़ के तो नहीं आओगे आप। इसीलिए ये मत सोचना कि क्वेश्चन सर आपने जैसा बताया वो क्वेश्चन सेम टू सेम नहीं आया। सेम टू सेम तो क्वेश्चन हो सकता है ना ही आए और हो सकता है आ भी जाए। तो इसलिए बाकी के ऑप्शन भी ध्यान से पढ़िए और क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमा सकता है, तो इसलिए आपको घूमना नहीं है। कौन सा प्रोटोकॉल इंटरनेट में कनेक्टेड क्लाइंट को IP address प्रदान करता है, इसमें से कौन सा है? तो इसका right answer option number A हो जाएगा, DHCP। ध्यान से देखिए DHCP है। इंटरनेट एक्सप्लोरर का ईमेल कंपोनेंट कहा जाता है किसको कहते हैं बताइए? तो हम कहेंगे आउटलुक एक्सप्रेस को, option number C right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का, आउटलुक एक्सप्रेस। वह फिजिकल पथ है जिस पर कोई मैसेज जाता है, कौन सा है बताइए वो? तो इसमें हो जाएगा आपका प्रोटोकॉल मीडियम सिग्नल, तो इसका बी हो जाएगा मीडियम। एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, एक क्लास हुई है 19 मिनट की अभी। एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है, एक डैश क्रिएट करता है नेटवर्क के माध्यम से, तो उसको क्या कहेंगे? टनल कहोगे, BRI connection या HSS SSH, तो इसका हो जाएगा tunnel, option number A. DNS का फुल फॉर्म बता चुका हूँ, domain name system. First network ARPANET है, ये आपको बता दिया है। एक छोटी सी वेबसाइट के लिए व्यक्ति को स्पेस खरीदने की आवश्यकता होती है, तो इसमें राइट आंसर क्या होगा बताओ?
इसमें क्या हो जाएगा? ISP। Net होगा जब तो करोगे। WWW के लिए first graphical web browser Mosaic है, ऑप्शन नंबर सी। पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र ऐसे पूछ भी सकता है और WWW के लिए पूछे तब भी मोज़ैक ही लगाना और कोई नहीं। फाइबर ये इंपॉर्टेंट है नहीं। वर्ल्ड वाइड वेब के माध्यम से अवेलेबल इंटरनेट सर्विसेज और रिसोर्स तक पहुंचने के लिए यूज़ किया जाने वाला क्लाइंट प्रोग्राम कौन सा है? बताइए जल्दी से, इसका सही आंसर क्या आपको लगता है? इसका राइट आंसर आपको कौन सा लगता है? तो हमें लगेगा सर वेब ब्राउज़र लगेगा या वेब सर्वर लगेगा। तो राइट आंसर इसका दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वेब ब्राउज़र हो जाएगा। फर्स्ट ईमेल किस ईयर में सेंड किया गया? बताओ, पहला ईमेल किसको भेजा गया था और कब, ये पूछा गया है। तो 1971 में पहला ईमेल सेंड किया गया। वेबसाइट के कई पेज होते हैं जिनके डैश का यूज़ करके नेविगेट किया जा सकता है। किसका यूज़ करके? लिंक का, थ्रेड का, स्ट्रिंग का। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लिंक का यूज़, ऑप्शन नंबर सी है। IIS dash को रेफर करता है, बताओ IIS का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet information server, option number B हो जाएगा इसका right answer, internet information server. First page जिसे होम पेज कहते हैं। ईमेल आईडी कौन सी है? ईमेल आईडी आप पहले पे देखिए क्वेश्चन मार्क का यूज़ कर लिया, सेकंड में डबल डॉट, और इसमें हो जाएगा सही आंसर क्या होगा इसका बताओ। कौन सा एक वैलिड ईमेल है? इसमें से वैलिड ईमेल कौन सी है? sales@un, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इंटरनेट यूज़ करता है, क्या यूज़ करता है? Packet switching, option number B. Internet Explorer और फायरफॉक्स क्या है? वेब ब्राउज़र के एग्जांपल है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कौन सा एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पर जाने की सुविधा देता है? बताओ कौन सा देता है? हाइपर लिंक देता है, मास्टर लिंक देता है या जॉइंट लिंक देता है? तो कौन सा देगा? हाइपर लिंक देगा। क्या देगा? हाइपर लिंक से आप किसी एक पेज से दूसरे पेज पर ट्रांसफर हो सकते हो। Right answer option number A हो जाएगा। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार टिम बर्नर्स ली ने किया, option number D. Internet Explorer एक ब्राउज़र है। कौन सा विकल्प इंटरनेट से संबंधित नहीं है? बताओ कौन सा है जो इंटरनेट से संबंधित नहीं है? URL, बाकी संबंधित है तो भाई URL हो जाएगा आपका, ज़्यादा दिमाग क्यों लगाएं। कौन सा इंटरनेट सर्च इंजन नहीं है? फेसबुक क्या सर्च इंजन है? नहीं, सोशल मीडिया एप्लीकेशन है। इंटरनेट से संबंधित ISP का इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इसकी फुल फॉर्म होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये वाला। W3C का मतलब क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम होता है इसका फुल फॉर्म। तो यहाँ पर WWW world wide web लिखा है, कौन से पे? सी पे लिखा है, सी पे, और सी का मतलब होता है कंसोर्टियम। HTML एक डैश लैंग्वेज है, HTML एक मार्कअप लैंग्वेज है, इसलिए right answer option number B हो जाएगा इसका।
जॉब सर्च करने के लिए लिंक्डइन का आप यूज़ कर सकते हैं। किसका? जॉब सर्च करने के लिए लिंक्डइन का यूज़ कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा ज़रूर, ठीक है। फेसबुक के बारे में 2-3 क्वेश्चन बता दूं। फेसबुक के बारे में, फेसबुक की स्थापना 2005 मार्क जुकरबर्ग ने की। इस पर आप 5000 दोस्त बना सकते हैं, ठीक है, 5000 दोस्त एक बार में 80 फोटो अपलोड कर सकते हैं, 8 रिएक्शन होते हैं। और इस पर फेसबुक पे अकाउंट बनाने की मिनिमम एज 13 साल है। 13 साल का कोई भी लड़का या लड़की इस पर अकाउंट बना सकता है। सही ईमेल आईडी कौन सी बता चुका हूँ। और FTP कैसा प्रोटोकॉल है, स्टेटलेस है या स्टेटफुल है? 2022 में जो एग्ज़ाम हुआ था, जनवरी 2023 में और जनवरी 2000 उसमें जुलाई 2022 में जो एग्ज़ाम हुआ उसमें क्वेश्चन आया, पूछा था कि HTTP बताइए कौन सा प्रोटोकॉल है, और यहाँ पर पूछ लिया FTP, तो FTP आपका कैसा प्रोटोकॉल है, स्टेटफुल, और HTTP stateless है। बिल्डिंग और कैंपस के लिए, बिल्डिंग में, स्कूल में और ऑफिस में ये यहाँ पर सब काम कर जाता है। लैन छोटा नेटवर्क है, लोकल एरिया नेटवर्क की फुल फॉर्म होती है। IoT में आई का मतलब इंटरनेट होता है, क्या होता है? Internet of things. IoT में टी का मतलब क्या है? तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स, टी का मतलब थिंग्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ट्वीट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ट्वीट करने के लिए हम ट्विटर का यूज़ करते हैं, इसलिए right answer option number B हो जाएगा। और ट्वीट करने के लिए कितने कैरेक्टर का यूज़ किया जा सकता है? तो 280 कैरेक्टर का आप यूज़ कर सकते हैं ट्वीट करने के लिए। कितने कैरेक्टर का? 280 कैरेक्टर का क्वेश्चन पूछेगा ज़रूर। NEFT का full form national electronic fund transfer होता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, तो ऑप्शन नंबर बी। IDS का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए? IDS का फुल फॉर्म क्या होता है? Intrusion detection system, option number C. 100 question कर लिए हैं और अभी टाइम केवल 24 मिनट हुआ है। 24 मिनट में 100 क्वेश्चन, यानी आपका रिवीजन बहुत फास्ट हो रहा है। मैक एड्रेस 48 बिट का होता है। मीडिया एक्सेस कंट्रोल इसकी फुल फॉर्म होती है। Right answer option number B हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B. Class को पूरी देख लेना सभी अगर आपका एग्जाम है। IPv6 128 bit का होता है, ऑप्शन नंबर ए। इंटरनेट के जन्मदाता किसे कहते हैं? तो किसको कहते हैं वो इंटरनेट के जन्मदाता, इंटरनेट के फादर, फादर ऑफ इंटरनेट, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, विंटसर्फ। सबसे विलंबित टेक्नोलॉजी कौन सी है? टोपोलॉजी, सॉरी टोपोलॉजी कौन सी है बताइए? तो इसका हो जाएगा option number A, ring topology. कौन सा हो जाएगा? रिंग टोपोलॉजी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सर्च इंजन के द्वारा क्या सर्च किया जा सकता है? डॉक्यूमेंट, वीडियो, फोटो सब कुछ सर्च कर सकते हैं, इसलिए right answer option number D हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number D. Question का आंसर मैं बोल रहा हूँ, कोई ये नहीं कहेगा कि हमें आंसर दिख नहीं रहा। पहले आपको क्वेश्चन दिख जाता है, उसके बाद कुछ चार ऑप्शन दिख जाते हैं और उसके बाद क्वेश्चन आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? एक वेब ब्राउजर है, इसलिए right answer option number A हो जाएगा। कौन सा सर्च इंजन इंजन की श्रेणी में आता है? तो बताइए कौन सा है इसमें से? लिनक्स है, यूनिक्स है, विस्टा है या अल्टा विस्टा है? तो इसका राइट आंसर बताओ।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अल्टा विस्टा। यूसी ब्राउज़र किस कंट्री ने डेवलप किया? क्या आप जानते हैं यूसी ब्राउज़र किस कंपनी ने डेवलप किया है? अगर जानते हैं तो बताइए। सर ये किया था चाइना ने, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। क्या हो जाएगा? Option number B. Next है वाईफाई के पासवर्ड की मैक्सिमम लेंथ, यानी आप वाईफाई का पासवर्ड जब आप सेट करते हो तो मिनिमम या मैक्सिमम, तो मिनिमम तो 8 कैरेक्टर उसमें होने चाहिए, 8 से कम का पासवर्ड आप रख नहीं सकते, है ना। इसलिए लोग क्या रखते थे, 1 2 3 4 5 6 7 8, इसलिए रखते थे ये 8 तक, लेकिन अब 8 तक गिनती कोई रखता ही नहीं है, ठीक है। कोई होगा जो जी रहा होगा प्राचीन काल में। तो मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है, यानी 63 कैरेक्टर का यूज़ कर सकते हो वाईफाई का पासवर्ड रखने के लिए, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मिनिमम मैक्सिमम दोनों बता दिए, पूछेगा तो बता देना। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर URL की फुल फॉर्म MIME। MIME कितने डिजिट का होता है? 15 डिजिट का होता है। इसकी फुल फॉर्म पूछी है तो बताओ फुल फॉर्म क्या होती है? मल्टीपर्पज़ इंटरनेट मेल एक्सटेंशन, वो IMEI होता है भाई, ये गलत हो जाएगा, IMEI होता है वो, ये बी ऑप्शन सही है, 15 डिजिट का नहीं होता ये वाला। लैन का full form local area network. HTML का पूरा नाम hyper text markup language. Browser में नए टैब खोलने के लिए कंट्रोल टी का यूज़ करते हैं या Alt+T का यूज़ करते हैं, इसमें बताओ कन्फ्यूजन है या नहीं? कन्फ्यूजन नहीं है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, और कंट्रोल प्लस टी का यूज़ करते हैं ब्राउजर में नई विंडो खोलने के लिए। ISP का इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, मैक का media access control, option number A. पहला graphical web browser Mosaic. PPP का मतलब क्या होता है? पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल या पीयर टू पीयर प्रोटोकॉल? बताओ फटाफट क्या होगा इसका राइट आंसर। राइट आंसर क्या होगा बताइए। तो पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल हो जाएगा इसका, है ना। पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर मोज़ेक, और PP का मतलब क्या होता है? Point to point protocol. इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो इसका हो जाएगा क्या? Messenger, option number C. क्या ये सर्च इंजन है? नहीं। डकडकगो क्या है? एक वेब ब्राउज़र है, सर्च इंजन है? बताओ। डकडकगो वेब ब्राउज़र भी है, सर्च इंजन भी है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी है, या ओपन सिस्टम। इसमें क्या आएगा बताओ, क्या आएगा इसमें? तो इसका हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका, सर्च इंजन। क्या हो जाएगा? सर्च इंजन है आपका डकडकगो। सबसे अच्छा विश्वकोश इनक्लोज्ड विकीपीडिया, जो आपको सही इन्फॉर्मेशन देता है। FTP में F का मतलब फाइल होता है, FTP में F का मतलब, HTML में H का मतलब, HTTP में P का मतलब। ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा, फुल फॉर्म याद होगी तो बता दोगे। कौन सा वेब ब्राउज़र है, कौन सा है इसमें से वेब ब्राउज़र? क्या यूट्यूब वेब ब्राउज़र है? नहीं, यूट्यूब वेब ब्राउज़र नहीं है। गूगल सर्च इंजन है या वेब ब्राउज़र है? तो ये तो सर्च इंजन है। क्या है? सर्च इंजन है। और याहो, याहो क्या है बताओ? याहो सर्च इंजन है या वेब ब्राउज़र है? तो ये भी सर्च इंजन है। नेक्स्ट है आपका web browser Mozilla Firefox, option number C.
वेब पेज को प्रिंट करने के लिए Ctrl P का यूज़ करते हैं। क्वेश्चन हम पढ़ेंगे पूरा नहीं, क्योंकि प्रिंट करने के लिए Ctrl P का यूज़ करते हैं। ब्लूटूथ नेटवर्क है कैसा? ब्लूटूथ पैन है, पैन का मतलब क्या होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क है आपका पैन, तो इसलिए राइट आंसर हो गया option number A PAN. LAN local area network, MAN metropolitan area network और मैन वाइड का वैन का मतलब होता है वाइड एरिया नेटवर्क, मैन का मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। और HTTPS में इसका मतलब सिक्योर होता है। क्या होता है? सिक्योर होता है, security. Hyper text transfer protocol secure इसकी फुल फॉर्म होती है, तो इसलिए right answer option number C हो जाएगा। सिक्योरिटी मत लगा देना क्योंकि सिक्योरिटी इसका नहीं होता मतलब। मैक एड्रेस कितने बिट का होता है? 48 बिट का होता है। इंटरनेट किस टोपोलॉजी का उपयोग करता है बताओ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंटरनेट किस टोपोलॉजी का यूज़ करता है? तो इसका हो जाएगा आपका option number A, mesh topology का यूज़ करता है। और OSI में 7 लेयर होती हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका 7 लेयर। क्या हो जाएगा? 7 लेयर हो जाएगा। 1 घंटा भी नहीं लगेगा और आपके 100 क्वेश्चन मैं करा दूंगा जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। टोपोलॉजी का एक प्रकार नहीं है, ट्री, रिंग, मेश या स्टार, इसमें से ऐसा बताना है कि जो टोपोलॉजी का प्रकार नहीं है, तो इसका हो जाएगा option number A trees. Trees ये टोपोलॉजी नहीं है। कौन सा नेटवर्क कंट्री, सिटीज़ और वर्ल्ड को कनेक्ट करता है? तो इसका right answer option number A हो जाएगा वैन। क्या हो जाएगा? वैन हो जाएगा। सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, थोड़ा सपोर्ट करें। कंप्यूटर में पैन का मतलब होता है परमानेंट अकाउंट नंबर या पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो परमानेंट अकाउंट नंबर तो बैंक में होता है, ठीक है, और पर्सनल एरिया नेटवर्क आपका किस में होता है? कंप्यूटर में होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क, इसीलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है जी। RDS का फुल फॉर्म क्या होता है? रिमोट डेस्कटॉप सर्विस या रिमोट डेस्कटॉप सर्विस या सर्वर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर सी या बी। तो सी हो जाएगा क्योंकि बी पे तो रोबोट लिखा है, जो कि इसका मतलब तो होता है रिमोट। गवर्नमेंट, EDU, NIC ये सब क्या होते हैं? डोमेन नेम होते हैं या फाइल एक्सटेंशन होते हैं बताओ, या IP address होते हैं ये सारे। तो सर ये ना तो IP address होते हैं ना फाइल एक्सटेंशन होते हैं, ये होते हैं आपके डोमेन नेम एक्सटेंशन। क्या होते हैं ये? ये डोमेन नेम एक्सटेंशन होते हैं, इसीलिए right answer option number A होगा। P2P मतलब क्या होता है इसका? पीर टू पीर या पॉइंट टू पॉइंट या पोस्ट टू पोस्ट। तो हम तो जानते हैं इसका मतलब क्या होता है, peer to peer, option number A. HTTP में TT का मतलब होता है टेक्स्ट ट्रांसफ़र। क्या होगा? Text transfer, option number A, hyper text transfer. और P से प्रोटोकॉल। WWW के लिए पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर मोज़ेक है, इसलिए right answer option number A होगा। FTP ये हो गया। किस प्रकार की टोपोलॉजी में सूचना का प्रवाह एक ही दिशा में होता है? बताइए इसका क्या आंसर आपको पता है या नहीं? अगर आप जानते हैं तो सोच लीजिए मेरे बताने से पहले। मैश है, स्टार है, सर्कल है, रिंग है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी या ए, ए हो जाएगा बस। एप्लीकेशन लेयर कौन सी सेवा प्रदान करती है बताइए, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका हो जाएगा option number B, end to end. .com किससे संबंधित है? तो .com आपका कमर्शियल और ORG organisation से संबंधित होता है। राइट आंसर यहाँ पर तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। लाइक नहीं की है आपने क्लास तो प्लीज़ कर दो, शेयर भी कर दो, इसमें आपके पैसे नहीं लगेंगे। वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है? वायरलेस फाइडेलिटी इसकी फुल फॉर्म होती है, इसलिए आप ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, वायरलेस फाइडेलिटी।
फायरफॉक्स क्या है? क्या फायरफॉक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है? गलती मत कर देना इसमें, बताओ। फायरफॉक्स वेब ब्राउज़र है। क्या है? Web browser, social networking site भी नहीं है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। SMTP किस पोर्ट नंबर पर काम करता है बताइए। SMTP जिसकी full form simple mail transfer protocol होती है, किस पोर्ट नंबर पे काम करता है? तो ये किस पोर्ट नंबर पे काम करेगा? 80 पे काम करता है आपका क्या? HTTP। और इसमें हो जाएगा SMTP पूछा है तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 25 नंबर पे काम करता है SMTP। किस टोपोलॉजी में हब के ख़राब हो जाने पर पूरा नेटवर्क बंद हो जाता है? इसमें हो जाएगा स्टार टोपोलॉजी। क्या हो जाएगा? Star topology, option number C हो जाएगा इसका सही उत्तर। दो कंप्यूटर के बीच कनेक्शन बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है बताइए। किसका यूज़ किया जाता है? The cable which required to make a connection between two computer is called, उसको क्या कहते हैं? केबल कहेंगे या चैनल कहोगे? बताओ क्या कहोगे तुम? तो उसको कहेंगे ऑप्शन नंबर सी। DSL connection है, स्लो है, इंटरनेट है या ब्रॉडबैंड है या वायरलेस है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंटरनेट। हस्तांतरण दोष है। एक नेटवर्क जो पूरे शब्द में कई अलग अलग प्रकार के कंप्यूटर को जोड़ता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं बताइए। इसका राइट आंसर क्या होगा? इंट्रानेट कहेंगे या इंटरनेट कहेंगे? तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, उसे कहते हैं इंटरनेट। एक सेवा जो किसी उपयोगकर्ता को इंटरनेट पर कहीं भी कहीं और कहीं इंटरनेट पर कहीं और कंप्यूटर में लॉगिन करने की अनुमति देता है, टेलनेट, FTP या ईमेल? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, टेलनेट। एक इंटरनेट सेवा जो उपयोगकर्ता को एक फाइल में स्थानांतरित करने की अनुमति देती है, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा FTP। File को स्थानांतरण करने की बात हुई है, ट्रांसफ़र करने की बात हुई है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म होती है। बेनामी FTP फाइलों को डैश सुलभ फाइल कहा जाता है, उसको कैसी सुलभ फाइल कहोगे आप? तो पब्लिकली कहोगे, ऑप्शन नंबर बी। जब भी कंप्यूटर जो सर्वर तक पहुंचता है, कोई भी कंप्यूटर जो सर्वर तक पहुंचता है उसे क्या कहते हैं? उसे वेब सर्वर कहेंगे या वेब ब्राउज़र या यूज़र, या कहोगे उसे वेब क्लाइंट? तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों? वेब क्लाइंट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? Web client, option number D हो जाएगा। उपयोगकर्ता को पसंदीदा URL पतों की एक डैश एक व्यक्तिगत सूची बनाने और बनाए रखने की अनुमति देता है, इसका सही उत्तर क्या होगा आपके हिसाब से? इसका हो जाएगा आपका web browser, option number C हो जाएगा। URL का full form uniform resource locator होता है। और कौन सा वायरलेस संचार माध्यम नहीं है? कौन सा है इसमें से वायरलेस संचार माध्यम जो नहीं है? तो इसमें हो जाएगा आपका option number D, RSS। Google की ऑनलाइन संग्रहण सेवा निम्नलिखित में से कौन सी है? गूगल ड्राइव है या गूगल डॉक्स है? तो इसमें हो जाएगा Google Drive, option number A.
किस एप्लीकेशन को काम करने के लिए इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता नहीं है? इंटरनेट की आवश्यकता नहीं है नोटपैड को, बिना नेट के चल सकता है और ये प्रोप्राइटर होता है, फ्री नहीं होता। ऑनलाइन संग्रहण का उदाहरण नहीं है, कौन सा है इसमें से बताओ? Google Docs, option number C. एक कंप्यूटर जो साझा संसाधन प्रदान करता है जैसे फाइलें और प्रिंटर, तो उसको क्या कहेंगे बताओ? इसका हो जाएगा NIC network interface card server, option number B हो जाएगा राइट आंसर। कौन सा प्रोटोकॉल वेब पर वेब पेज भेजता है? बताओ कौन सा है इसमें से जो वेब पेज भेजता है? इसका right answer option number B हो जाएगा hyper text transfer protocol. Chrome browser में नया टैब खोलने के लिए कंट्रोल टी का यूज़ करते हैं दोस्तों। किसका यूज़ करोगे? कंट्रोल टी का, ना कि कंट्रोल एन का। WAIS का फुल फॉर्म क्या होगा? WAIS का फुल फॉर्म क्या होता है बताओ? तो wide area information server, option number A हो जाएगा। बड़े नेटवर्क के लिए नेटवर्क टोपोलॉजी कौन सी है? ट्री, बस, स्टार या हाइब्रिड? तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हाइब्रिड है। IP पते का प्रारूप क्या है? IP address, लेकिन IPv4 है या IPv6 ये बताया क्या आपको? नहीं बताया तो ऑप्शन नंबर बी लगा देना 32, क्योंकि IPv4 जो होता है 32 बिट का होता है, बाकी 128 बिट का इसमें दिया ही नहीं IPv6। और मैक पूछता तो 48 बिट का होता है। हाइपरलिंक का रंग क्या है? हाइपरलिंक जो होते हैं उसका रंग क्या होता है? तो इसका हो जाएगा सी यानी ब्लू। कौन एक लूप बैक IP address है? कौन सा है इसमें से? तो 127.0.0.1। कौन सुरक्षित वेबसाइट को सूचित करता है? HTTPS करता है, ऑप्शन नंबर बी। किस टोपोलॉजी में हब का इस्तेमाल किया जाता है? बताओ कौन सी टोपोलॉजी में करते हैं हब का? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी या सी, तो सी हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी यानी स्टार टोपोलॉजी। नेटवर्किंग डिवाइसेस नहीं है, कौन सी है इसमें से जो नेटवर्किंग डिवाइस नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए या डी यानी लिनक्स हो जाएगा। इंटरनेट का उपयोग बता दिया था मैंने आपको, सभी के लिए करेंगे। URL का पहला भाग क्या है बताओ? संपूर्ण URL का पहला भाग क्या है? एड्रेस है, नेम है या लोकेशन है, प्रोटोकॉल है? तो URL का पहला भाग इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इन निम्नलिखित में से हार्डवेयर का वह टुकड़ा जो कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नलों को परिवर्तित करता है ताकि वह टेलीफोन लाइनों की यात्रा कर सके, उसे क्या कहते हैं? ये पूछा गया है, क्वेश्चन बहुत लंबा है, आपको आंसर बताना है। इसका हो जाएगा मोडेम, ऑप्शन नंबर बी।
एक ब्राउज़र में बहुत सारे टैब खुले हुए हैं तो Ctrl+W shortcut कुंजी से इस्तेमाल क्या होगा? मतलब Ctrl+W दबाओगे तो क्या होगा उससे? तो क्या हो जाएगा? क्लोज हो जाएगी करंट टैब, जो करंट टैब है वो क्लोज हो जाएगी केवल। क्या होगा जब Ctrl+W press करेंगे तो close a tab on a browser, close the browser, close browser नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Close a tab on browser. Computer के बीच कौन सा उपकरण साझा किया जाता है? कंप्यूटर के बीच, तो इसका क्या हो जाएगा? Printer, option number C. कई दस्तावेजों को जोड़ने का एक लोकप्रिय तरीका कौन सा है? अगर आप कई दस्तावेज को जोड़ना चाहते हैं तो कौन सा तरीका है इसका? गोफर हो जाएगा इसका right answer, option number C. 200 question कर लेंगे और अभी अभी 45 मिनट भी नहीं हुई। नेटवर्क में जुड़े उपकरणों के लिए तकनीकी शब्द क्या है? इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नोड्स हो जाएगा। वेब एड्रेस को डैश के रूप में भी जानते हैं, तो URL option number D, option number D, uniform resource locator. Page को प्रिंट करने के लिए Ctrl+P का यूज़ करते हैं और पेज प्रिंट व्यू के लिए, प्रिंट प्रीव्यू के लिए Ctrl+Shift+O का, और टूल्स मेनू में मिलता है वो ऑप्शन। कौन एक नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? बस भी होती है, रिंग भी, स्टार भी, लेकिन PC to PC कोई टोपोलॉजी नहीं होती। IP address का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। कौन सी वस्तु लोकल एरिया नेटवर्क में उपयोग नहीं की जाती है? कंप्यूटर, मॉडेम, प्रिंटर या केबल? बताइए सही आंसर क्या होगा इसका। तो इसका हो जाएगा option number B, modem. MAN का full form metropolitan area network. Computer network के सही प्रकार है तीनों, लैन, मैन, वैन, तो सही है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा all of the above. Web browser का सही नाम चुने। वेब ब्राउज़र का सही नाम गूगल, जीमेल, ये तो आंसर होंगे नहीं, और आपका याहू भी नहीं होगा, तो राइट आंसर बचता है एक ही आपके सामने, हमें दिख नहीं रहा तो दिख जाएगा option number D, Opera. LAN OS के लिए एक प्रारूप है, OS का मतलब होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, और लैन का लोकल एरिया नेटवर्क होता है। इसमें हो जाएगा right answer option number D, peer to peer. कौन सा पैकेट स्विच्ड वैन नहीं है, कौन सा है इसमें से? तो ISDN है, ऑप्शन नंबर बी। ईमेल और उससे संबंधित डाटा को डैश पर संग्रहित किया जाता है, बताइए। तो इसका हो जाएगा आपको option number C, mail box. LAN आधारित मैसेजिंग का उदाहरण नहीं है, इसका क्या होगा बताओ? तो डोमिनो हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए।
इमेज मैप को पिक्चर के नीचे एक लेयर में स्टोर किया जाता है जिसे क्या कहते हैं? सर्वर साइड इमेज मैप कहते हैं, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, एक मैं होमवर्क क्वेश्चन दे रहा हूँ आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, होमवर्क के लिए दे रहा हूँ मैं। क्वेश्चन आपके लिए ये है कि जो आपका उमंग ऐप है, वो कितनी भाषाओं में उपलब्ध है और उसकी स्थापना कब हुई? उमंग कितनी भाषाओं में अवेलेबल है और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं और क्लास कैसे लगी ज़रूर बताना आप सभी बच्चे, और वीडियो को लाइक शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ जिनका भी कल एग्जाम है या आने वाले समय में एग्जाम है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।